Side effect of minoxidil lotion. तो दोस्तों, Minoxidil काफ़ी एक कॉमन रेमेडी है बाल्डनेस के लिए। हमारे जितने भी पेशेंट हेयर ट्रांसप्लांट करके जाते हैं या मेरे मेजोरिटी जो मेल पेशेंट हैं जिनको बाल्डनेस आता है, उनमें one of the molecule is minoxidil, कि ये हमेशा यूज़ होता ही है। मैं पीआरपी ट्रीटमेंट स्टार्ट करता हूँ तो भी यूज़ करना पड़ता है, ट्रांसप्लांट करता हूँ तो भी यूज़ करना रहता है, या फिर अकेली मेडिसिन दे तो भी यूज़ करना रहता है। तो डेफिनेटली Minoxidil के साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानना भी ज़रूरी है अगर आप Minoxidil लगा रहे हो। तो दोस्तों, जो Minoxidil है उसके दो टाइप के साइड इफ़ेक्ट है। एक लोकल साइड इफ़ेक्ट जो आप जहाँ लगा रहे हो वहाँ पे फील होगे, और दूसरा systemic side effect means body में चेंजेस आएंगे। तो इसके बारे में कुछ फैक्ट्स एंड मिथ्स है। कई बार लोगों के मन में ये भी एक अफवाह फैल गई है या फिर ऐसा मिथ है कि Minoxidil लगाने से अपनी सेक्सुअल वीकनेस होती है। तो दोस्तों, ये सबसे गलत मिथ्या है। Minoxidil एक वाजोडायलेटरी ड्रग है, इससे सिर्फ ब्लड सर्कुलेशन का प्रभाव बढ़ जाता है, मीन्स ब्लड सर्कुलेशन का ब्लड फ्लो आपका पर्टिकुलर एरिया में जहाँ पे उसकी इफेक्ट है वहाँ पे बढ़ जाएगा। तो इसमें कोई डीएचटी को कम करने की या सेक्सुअल ड्राइव को कम करने की कोई इसमें इफेक्ट है ही नहीं। हाँ, Minoxidil के साथ अगर आप डीएचटी ब्लॉकर फिनास्टेराइड डुटास्टेराइड ले रहे हो, उसकी वजह से सेक्सुअल वीकनेस आ रही है तो आपको ऐसा फील हो सकता है कि इसकी वजह से हो रही है, पर जबकि वो दूसरी दवाई की वजह से हो रही है। तो 90% लोगों के केस में ये मिथ है जो कि टोटली रॉन्ग है। Minoxidil लगाने से आपकी बॉडी में या कहीं पे कोई चेंज आने वाला नहीं है। हाँ, इससे डेफिनेटली बालों में आपको इम्पैक्ट ज़रूर मिलेगा। थर्ड थिंग, Minoxidil के लोकल साइड इफ़ेक्ट, बराबर ना कि Minoxidil के लोकल साइड इफ़ेक्ट क्या क्या होते हैं। तो पहले के ज़माने में अल्कोहल बेस्ड Minoxidil मिलते थे। जब भी अल्कोहल बेस्ड Minoxidil लाए गए थे उसका पर्पज़ ये था कि वो पेनिट्रेशन बढ़ा रहे थे। अल्कोहल में Minoxidil यूज़ करके लगाने से उनका इफ़ेक्ट अच्छा मिल रहा था, पर उसमें अभी प्रॉब्लम्स क्या आ रही थी कि उसमें क्रिस्टलाइजेशन होता था Minoxidil का स्काल्प में, तो स्किन ड्राई एंड रफ हो जाती थी। दूसरे दिन पेशेंट वॉश कर रहा था तो उसमें बहुत सारे बाल आते थे, बराबर डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो रही थी, जिससे सेबोरिक डर्मेटाइटिस पेशेंट को इरिटेशन बढ़ जाती थी, कई बार तो उसके एलर्जीज होने लगती थी। तो ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट थे जो अल्कोहल Minoxidil में ज़्यादा हो रहे थे, अल्कोहल बेस्ड Minoxidil में। तो उसके बाद उनका फोम बेस आया कि फोम बेस लगाने से देखा गया कि वो अल्कोहल वाली साइड इफ़ेक्ट्स उन्होंने नलीफाई करी। काफ़ी लोगों का ड्राई स्काल्प था या फिर उनका सेंसिटिव स्काल्प था, तो उनमें लिपिड बेस्ड Minoxidil आने लगे मार्केट में। तो लिपिड बेस्ड Minoxidil यूज़ करने से वो वाली साइड इफ़ेक्ट्स भी कम होती गई। हाँ, फिर भी आपको कभी-कभी Minoxidil से डायरेक्ट सेंसिटिविटी है या एलर्जी है तो इवन कोई भी फॉर्म आपको सूट नहीं करेगा टॉपिकल बेस में। इन that scenario आप बेटर है आप डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट कीजिए आपके, और वो आपको गाइड करेंगे आपको Minoxidil यूज़ करना है कि नहीं, आपका टेस्ट पेज करके देंगे, और दूसरे मॉलिक्यूल्स में शिफ्ट होना है तो वो भी शिफ्ट कर सकते हैं। ये तो हो गया लोकल साइड इफ़ेक्ट्स की बात। अभी Minoxidil के सिस्टमिक साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। ओके, अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में अगर Minoxidil सिर में लगा लो तो उससे आपको सिस्टमिक साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं, आपकी बॉडी में चेंजेस आ सकते हैं। ओवरऑल अगर आपको ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट है जो अगर हो रहा है तो तुरंत Minoxidil बंद करना है, वो है पाल्पिटेशन।
काफ़ी लोगों को अगर Minoxidil ज़्यादा सेंसिटिव है स्काल्प तो वो सीधा एब्सॉर्ब होके ब्लड सर्कुलेशन में चला जाएगा और Minoxidil से वाजोडाइलेशन होने की वजह से हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, वो हार्ट ज़्यादा पंप करेगा, जिससे पाल्पिटेशन नाम की चीज़ हो सकती है, जिसमें हार्ट बीट आपकी तेज़ हो सकती है। कई बार ये सिर्फ टेम्पररी होता है, दो चार दिन पहले इनिशियली लगाओ तभी होता है। तो इन दैट सिनेरियो आपको अगर सात आठ दिन तक सेम प्रॉब्लम आ रही है तो आपको वो स्किप करना है। अगर तीन चार दिन में वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो बाद में आप कंटिन्यू रख सकते हो। दूसरा, गिडीनेस या हेडेक। काफ़ी लोगों को अगर Minoxidil ज़्यादा लगा दिया जाए या एक साथ ज़्यादा अमाउंट या फिर उनका स्काल्प सेंसिटिव है तो कम अमाउंट में भी ज़्यादा इम्पैक्ट आ रहा हो तो स्काल्प में गिडीनेस या हेडेक आता है। जैसे बिना चाय पिए या अचानक से सिर दर्द होता है, ऐसा है भारीपन हैवीनेस फील होती है। तो ये केस में आपको Minoxidil का डोज टाइट्रेट करना है, आपको Minoxidil थोड़ा कम मात्रा में लगाना है, या तो फिर आपका फॉर्मुलेशन या तो Minoxidil का पावर जो है उसको डाउन करना है। तो इन दैट सिनेरियो आप डर्मेटोलॉजिस्ट से आपके हेल्प लीजिए और क्या पावर आपके लिए सही रहेगा वो आप उसके हिसाब से प्लान करके लीजिए। थर्ड है बॉडी में या फिर फेस पे हेयर ग्रोथ होना। कई बार Minoxidil जब स्काल्प में लगाते हैं थोड़ा बहुत यहाँ से ट्रिकल होता है, तो फीमेल्स में स्पेशली जिनको हेयर ग्रोथ फेस पे अनवांटेड होती है तो अनवांटेड हेयर ग्रोथ कई बार होने लगती है। तो आप हमेशा जब भी ध्यान दीजिए Minoxidil लगाओ तो ये एरिया आपको अच्छे से वॉश कर लेना है, हैंड्स वॉश कर लेना है, आपका पिलो कवर रेगुलरली वॉश करना है, क्योंकि अगर Minoxidil वो कांटेक्ट में आ रहा है तो आपको फेशियल हेयर ग्रोथ का भी सामना करना पड़ सकता है। बहुत रेयर केस में Minoxidil से एलर्जी पूरी बॉडी में होती है, जो कि मैंने आज तक नहीं देखा है मेरे काफ़ी दस से पंद्रह साल की करियर में। दूसरा, Minoxidil से बाकी दवाइयों का कोई रिलेशन नहीं है, कोई इंटरेक्शन नहीं है, तो वैसे भी आप कोई भी दवाइयाँ चल रही है तो भी Minoxidil यूज़ कर सकते हो। हाँ, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आपको अवॉइड करना है बिकॉज इसके ऊपर कोई स्टडीज़ या इतना प्रूवन नहीं है, तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप Minoxidil अवॉइड कीजिए। तो यही एक तरीका है, आपको Minoxidil इस हिसाब से यूज़ करने से आपको साइड इफ़ेक्ट से भी बचना है। और आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हमें मैसेज कीजिए, हम रिप्लाई करेंगे, आपको हेल्प करेंगे how to overcome those side effects.